नमस्कार शिक्षार्थियों NIOS के स्टूडियो में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज हम भारतीय दर्शन कोड संख्या तीन सौ सैंतालीस, पुस्तक दो के अध्याय सत्रह, जिसका नाम है अवस्था त्रय विवेक, पर चर्चा करने जा रहे हैं। मैं आपके साथ हूँ डॉक्टर कपिल गौतम, सहायक आचार्य, संस्कृत विभाग, वर्धमान महावीर खुला विश्वविद्यालय, कोटा, राजस्थान। आप सभी का हार्दिक अभिनंदन करता हूँ। हम अब आगे बढ़ रहे हैं इस टॉपिक पर, जो है अवस्था त्रय विवेक। देखिए, जो वेद है उसके मूल रूप से दो भाग हैं। एक भाग है कर्मकांड और एक भाग है ज्ञानकांड। तो जो कर्मकांड है उसमें वेद के तीन भाग गृहीत होते हैं, संगीता, ब्राह्मण और आरण्यक। और ज्ञानकांड जो है उसमें आता है उपनिषद। तो जो कर्मकांड है उसका जो विश्लेषण है वो दर्शन की एक शाखा है, वो करती है, उसका नाम है मीमांसा। ये इनकी दृष्टि से जो वेद है उसका मुख्य अर्थ है धर्म, अर्थात क्रिया। धर्म को क्रिया भी कहा गया है। यहाँ पर कहा गया है यागादिरेव धर्म है, अर्थात यज्ञ यागादि ही धर्म है। और जो धर्म है और जो यज्ञ है वो क्या है? यज्ञ क्रियाओं का संग्रह है। यज्ञ is the collection of the activities. तो यहाँ जो है वो अनेक क्रियाओं का संग्रह है। दूसरा जो पोर्शन है वो है ज्ञानकांड। तो जो ज्ञानकांड है उसमें आता है वेदांत, उसका विश्लेषण करता है वेदांत। और वेदांत की दृष्टि से वेद का जो मुख्य अर्थ है वह है ब्रह्म। इसके प्रवर्तक हैं आचार्य बादरायण। महर्षि बादरायण ने पहला सूत्र लिखा है, अथा तो ब्रह्म जिज्ञासा, ब्रह्म की जिज्ञासा करनी चाहिए। तो इनकी दृष्टि से जो वेद का मुख्य अर्थ है वो है ब्रह्म। और ब्रह्म को ज्ञान भी कहते हैं। ज्ञान से यहाँ आशय आत्मज्ञान से है, आत्मा को ही ब्रह्म कहा जाता है। अब यह जो आत्मा है यह कितने रूपों में उपलब्ध होती है, यह जो आत्मा है इसकी कितनी अवस्थाएं हैं, यह किन किन अवस्थाओं में किस किस स्वरूप में रहता है, इसको हम आज प्रस्तुत पाठ में पढ़ने जा रहे हैं। इस पाठ के उद्देश्य क्या है?
तो इस पाठ के अध्ययन के दौरान हम जानेंगे कि वेदांत शब्द का क्या अर्थ है। वेदांत कहते किसको हैं? उपनिषद शब्द का क्या अर्थ है? अद्वैत शब्द, चूँकि जब हम कहते हैं अद्वैत वेदांत तो अद्वैत कहते किसको हैं? जीवात्मा और परमात्मा जो है, वह अलग अलग अवस्थाओं में किन किन रूपों में प्रतीत किया जाता है किन किन रूपों में अभिव्यक्त होता है, आत्मा की अवस्थाएँ कितनी हैं, शरीर कितने प्रकार के होते हैं, तीन प्रकार के होते हैं शरीर, और आत्मा की जो अवस्थाएँ हैं वो कितनी हैं, अर्थात यहाँ पर आत्मा की अवस्थाएँ तीन मानी गई है। उन तीनों अवस्थाओं को जानने के बाद व्यक्ति को क्या विचार करना चाहिए, यह हम अवस्था त्रय विवेक के दौरान जानेंगे। सबसे पहले हम जानते हैं वेदांत क्या है। देखिए, वेदांत का सामान्य रूप से शाब्दिक अर्थ होता है वेद प्लस अंत, अर्थात वेद का अंतिम भाग। वेद का अंतिम भाग क्या है? देखिए, वेद जो है उसके चार भाग हैं। ब्राह्मण, संगीता, जिसमें आते हैं मंत्रों का संग्रह, ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद, यह संगीता है। ऋग संगीता, यजुर संगीता, साम संगीता और अथर्व संगीता, ये चार संगीताएँ हैं जिसमें स्तुतियों का संग्रह है। ये होती है संगीता। ब्राह्मण क्या होता है? कर्मणस तन्मंत्राणाम व्याख्यान ग्रंथ, अर्थात जो मंत्र हैं उनका किस कार्य में विनियोग है, उसका जो उल्लेख है वो हमको कर्मकांड के रूप में ब्राह्मण ग्रंथों में उपलब्ध होता है। संगीता ब्राह्मण। तीसरा है आरण्यक, अरण्य भव आरण्यकम, अर्थात इसमें यह वेद का वह भाग है जिसमें जीवन के जो परम तत्व है उनकी, उनका विश्लेषण वनों में किया गया, इसलिए उसको कहा गया आरण्यक। और जो सबसे अंतिम भाग है वेदों का वो है उपनिषद। उपनिषदों में जीवात्मा, परमात्मा और जीवन के रहस्यों को उद्घाटित किया गया है। यह वेद का रहस्य है, इसलिए उपनिषद को रहस्य विद्या भी कहते हैं, ब्रह्म विद्या भी कहते हैं। तो वेदों का जो अंतिम भाग है वह वेदांत है, अर्थात उपनिषद वेदांत है। वेदांत सार में कहा गया है, वेदांतो नाम उपनिषद प्रमाणम तदुपकारिणी शारीरक सूत्रादीनी, अर्थात वेदांत का अर्थ है कि उपनिषद रूप प्रमाण। तो किसमें प्रमाण है उपनिषद? ब्रह्म रूप विद्या में, अर्थात प्रमा क्या है? ब्रह्म। उसका प्रमाण क्या है? उपनिषद। अतः उपनिषद वह शास्त्र है जो ब्रह्म विद्या में प्रमाण है। उसके अतिरिक्त क्या क्या वेदांत है? तदुपकारिणी, अर्थात जो उसके उपकारक हैं, उपनिषद के जो उपकारक हैं, उनके अर्थ को जानने में जो सहायक हैं वो शारीरक सूत्रादिनी, अर्थात शारीरक सूत्र आदि भी वेदांत हैं। तो वेदांत एक तो हो गया उपनिषद, उपनिषद वेदांत है क्योंकि उपनिषद प्रमाण है ब्रह्म विद्या में।
दूसरा, उपनिषद के अर्थ को प्रकट करने वाले, उपनिषद के अर्थ को सहायता देने वाले ब्रह्मसूत्र आदि, वो भी वेदांत है। तो ब्रह्मसूत्र के बाद शब्द प्रयोग है आदि। आदि क्या क्या है? आदि पदार्थ भाष्यादि संग्रह है, अर्थात शांकर भाष्य को भी आदि पद से कहा गया है और भगवत गीता भी इसी में आती है। तो भगवत गीता, शांकर भाष्य, ब्रह्मसूत्र इत्यादि भी वेदांत हैं। क्यों? क्योंकि वो उपनिषद का के अर्थ के प्रति उपकारक हैं, उपनिषद के अर्थ को स्पष्ट करते हैं। किस लिए? ब्रह्म विद्या के ज्ञान में। अब उपनिषद क्या है? उपनिषद में उप उपसर्ग, नि उपसर्ग, शदलरी, सद धातु और क्विप प्रत्यय है, जिसका अर्थ है सद धातु का क्या अर्थ होता है? विसरण गत्यावसादानेषु क्विप। सद धातु के तीन अर्थ हैं और यहाँ पर जो क्विप प्रत्यय हुआ है वो तीन अर्थों में हुआ है, विसरण, गति और अवसादन। यहाँ उप जो प्रत्यय है, उप जो उपसर्ग है, उसका अर्थ है समीप होना। नी उपसर्ग का अर्थ है निश्चय पूर्वक तथा सद धातु जो है उसके तीन अर्थ होते हैं। एक होता है विसरण, हिंसा अर्थ में, गति जाने अर्थ में और अवसादन शिथिलीकरण अर्थ में। उपनिषद पद से ब्रह्म विद्या या आत्मविद्या का बोध होता है, क्योंकि जब कोई वैराग्य संपन्न मुमुक्षु इस ब्रह्म विद्या के समीप जाकर, उप मतलब समीप जाकर, नी अर्थात निष्ठापूर्वक निश्चय के साथ इसका अनुशीलन करता है, तो वह ब्रह्म विद्या क्या करती है? वह ब्रह्म विद्या अवसादयति, अर्थात सबसे पहले संसार वस्तु जो है उस बुद्धि को शिथिल करती है, क्षीण करती है। दूसरी विसृणोति, अर्थात जो जन्म मरण के संसार चक्र के बीजभूत जो अज्ञान है उसका नाश करती है। और गमयति, और अंत में परब्रह्म के पास पहुंचा देती है। यानी हमने अभी बताया कि आपको उपनिषद में जो सद धातु है उसके तीन अर्थ हैं, एक है अवसादन, एक है विसरण और एक है गमन। अवसादन का मतलब होता है शिथिल करना। तो जो आपके पास जो सांसारिक जो चीजें, गाड़ी है, कार है, मकान है, उसको यह है पहले इसको पढ़ने से वह जो चीजें उनमें आपकी बुद्धि शिथिल हो जाएगी, अर्थात उनमें आपकी उस आसक्ति कम होगी। फिर चूंकि ये जो समस्त चीजें संसार है यह अज्ञान अथवा माया के द्वारा बना हुआ है, तो उपनिषद के अध्ययन से इसका नाश होता है। विसरणोति, नाश होने का मतलब है नष्ट होना नहीं, नाश होने का मतलब है धीरे धीरे निवृत्त होना। तो इसका जो बीजभूत अज्ञान है उसका नाश होता है। तीसरा फिर क्या होता है? गमयति। इसका सदधातु का तीसरा अर्थ है गमयति। गमयति का मतलब है कि आपको फिर वह ब्रह्म के पास पहुंचा देती है, अर्थात आप जीव और ब्रह्म का ऐक्य स्थापित हो जाता है, आपको अपने आत्मज्ञान का साक्षात्कार हो जाता है।
अब हम देखते हैं कि जब हम कहते हैं अद्वैत वेदांत तो ये वेदांत शब्द तो हमने जान लिया। अद्वैत शब्द का क्या अर्थ है? सामान्य रूप में अद्वैत शब्द का अर्थ है न द्वैतम इति अद्वैतम, अर्थात जहाँ दो नहीं है उसको हम कहते हैं अद्वैत। तो दो का निषेध करना ही अद्वैत का अर्थ है। द्विधेतम द्वितीयमित्याहु तद्वाहो द्वैतमुच्यते तन निषेधेन चाद्वैतम प्रत्यक वस्तु विधीयते। बृहदारण्यकोपनिषद भाष्यवार्तिक यह एक ग्रंथ है सुरेश्वराचार्य का, जिसमें से यह कारिका हमने ली है, जिसका अर्थ है द्विधेदम द्वितीयमित्याहु कि जीव और ब्रह्म से जो विशिष्ट ब्रह्म है, कहने का मतलब है कि जो ब्रह्म है वो क्या है, विशिष्ट है, और विशेषण क्या है उसके, जीव और जगत। जीव और जगत उसके गुण है और उनका आधार क्या है, ब्रह्म। ब्रह्म के ही गुण है जीव और जगत। जब ऐसा हम कहते हैं जीव और जगत से विशिष्ट ब्रह्म, तो उसको हम कहते हैं द्वैत। जगत जीव विशिष्टम ब्रह्म इति द्वैतम। और जो ब्रह्म है वो जगत और जीव से विशिष्ट नहीं है, ऐसा जब हम कहते हैं तो उसको कहते हैं अद्वैत। अद्वैती ब्रह्म का जीव और जगत में विशिष्टत्व नहीं मानते। कहने का मतलब है कि जो अद्वैत है उसका मतलब होता है कि न द्वैतम इति अद्वैतम, कि ऐसा ब्रह्म जिसमें जगत और जीव विशिष्ट नहीं है, अर्थात जीव और जगत उससे अलग है। यही तो वेदांत का डिमडिम घोष है। वेदांत का डिमडिम घोष क्या है? वेदांत का नारा क्या है? वेदांत का नारा है ब्रह्म सत्यम जगन मिथ्या जीवो ब्रह्मेव नापर है, कि ब्रह्म जो है वो सत्य है, जगत जो है वो मिथ्या है और जीव जो है वो ब्रह्म स्वरूप है। तो जगत तो मिथ्या हो गया तो उसको तो हट साइड में हटा दिया जाए। अब बचा क्या, जीव। तो जीव तो ब्रह्म रूपी है, तो एक ही तत्व शेष रह गया, इसलिए कहा अद्वैतम। तो ये जगत और जीव से जो विशिष्ट ब्रह्म है ये वैष्णव वेदांती मानते हैं। अद्वैत वेदांत तो एक ही तत्व की सत्ता स्वीकार करता है और वह सत्ता ब्रह्म की है। अब जो जीवात्मा और परमात्मा है इसके भी तीन तीन रूप हमको प्रतीत होते हैं। यानी अद्वैत वेदांत में परमात्मा और जीवात्मा के तीन तीन रूपों की चर्चा हुई है। सबसे पहले हम ये देखते हैं कि जीव जीव और ईश्वर जो है वो वस्तुतः है तो एक ही चैतन्य, पर इनमें वस्तुतः क्या भेद है? मूल रूप से भेद नहीं है, पर व्यावहारिक रूप से इनमें भेद है। वह व्यावहारिक रूप से भेद क्या है? सत्व शुद्धि विशुद्धि व्याम माया विद्ये च ते मति। अर्थात सत्व की शुद्धि और अशुद्धि से अज्ञान की दो उपाधियाँ हैं, माया और अविद्या। अज्ञान के दो रूप हैं, एक है माया और एक है अविद्या। तो जो माया है वह विशुद्ध सत्व प्रधान है। विशुद्ध सत्व प्रधान का मतलब क्या है कि इसका जो सत्व है, तीन गुण अज्ञान के होते हैं, सत्व, रज और तम। माया का जो सत्व गुण है वह रज और तम से अभिभूत नहीं होता, अर्थात रज और तम इस पर हावी नहीं होते, इसके सत्व पर होते तो हैं पर इस पर हावी नहीं होते, इसलिए हम इसको कहते हैं विशुद्ध सत्व प्रधान माया। उत्कृष्ट ये उपाधि है अज्ञान की, उत्कृष्ट रूप है ये अज्ञान का। दूसरा अविद्या, ये मलिन सत्व प्रधान है, अर्थात इसका जो सत्व है वो रजस और तमस से युक्त है, मिश्रित है, इनसे अभिभूत है।
इनसे प्रभावित है तो यह अज्ञान की निकृष्ट उपाधि है, अर्थात छोटी उपाधि है। तो जब माया अर्थात विशुद्ध सत्व प्रधान रूप अविद्या का प्लस चैतन्य जब होता है तब ईश्वर बनता है, अर्थात ब्रह्म जब माया के साथ संयुक्त होता है तब वह ईश्वर के रूप में अभिव्यक्त होता है। इयं समष्टि उत्कृष्ट उपाधितया विशुद्ध सत्व प्रधाना एतद उपहितम चैतन्यम सर्वज्ञत्व सर्वेश्वरत्व सर्वनियंत्रत्वादि गुणकम अव्यक्तम अंतर्यामी जगत कारणम ईश्वरम च व्यपदिश्यते। कि यह जो अज्ञान है, इसकी जो विशुद्ध सत्व प्रधान जो उपाधि है, उत्कृष्ट उपाधि जो है, इससे जो उपहित चैतन्य है, इससे उपहित जो ब्रह्म है, वह ईश्वर कहलाता है। और यह जो ब्रह्म है, यह सर्वज्ञत्व, सर्वेश्वरत्व, सर्वनियंता, सर्व सर्वज्ञ, सर्वेश्वर, सर्वनियंता और अंतर्यामी ऐसा ईश्वर कहा जाता है। इसी को ईश्वर कहते हैं। तो जो अज्ञान है उसकी निकृष्ट उपाधि है अविद्या, जो कैसी है, मलिन सत्व प्रधान है, अर्थात इसका जो सत्व है वो रजस और तमस दोनों से अभिभूत है। तो जब ऐसी मलिन सत्व प्रधान अविद्या उपाधि ब्रह्म से युक्त होती है, चैतन्य से युक्त होती है, तो फिर वह जीव कहलाता है। जीव की उत्पत्ति कैसे होती है, जीव की अभिव्यक्ति कैसे होती है? जब अविद्या ब्रह्म को सीमित कर देती है तब फिर वह जीव के रूप में अभिव्यक्त होता है। इयं व्यष्टि निकृष्ट उपाधितया मलिन सत्व प्रधाना, कि यह अज्ञान की निकृष्ट उपाधि होने के कारण मलिन सत्व प्रधान है। और एतद उपहितम चैतन्यम, इससे जो उपहित चैतन्य है, इससे जो सीमित चैतन्य है, वह अल्पज्ञत्व अनिश्वरत्वादि गुणकम प्राज्ञ इत्युच्यते। अर्थात इससे जो उपहित जो चैतन्य है उसको कहते हैं प्राज्ञ, और उसमें क्या होता है, अल्पज्ञत्व। तो देखो दोनों में अंतर है। माया से जो उपहित चैतन्य है वो ईश्वर है, वो कैसा है, सर्वज्ञ। अविद्या से उपहित जो चैतन्य है वो है जीव, जीव कैसा है, अल्पज्ञ, इसलिए इसको कहते हैं प्राज्ञ। प्राज्ञ किसको कहते हैं, प्रकर्षेण अज्ञ, अर्थात जो प्रकर्ष रूप से नहीं जानता है, अपने स्वरूप को जो नहीं जानता उसको कहते हैं प्राज्ञ। यदि अपने स्वरूप को वह जान जाएगा तब तो फिर वो स्वयं ईश्वर हो जाएगा, तब तो वो स्वयं फिर इस स्वयं ब्रह्म हो जाएगा। इस प्रकार जो ईश्वर है और जो जीव है उसमें यह व्यावहारिक भेद है। अब जो परमात्मा है उसके तीन रूप हमको देखने को मिलते हैं। हमने मूल रूप से जो आत्मा की अवस्थाएं हैं वो चार हैं: जागरण अवस्था, स्वप्नावस्था, सुषुप्ति अवस्था और तुरीय। तुरीय तो स्वयं ब्रह्म ही होता है। तो इन तीनों अवस्थाओं में जो ईश्वर है वो क्या कहलाता है और इन तीनों अवस्थाओं में जो जीव है वो क्या कहलाता है, उस पर चर्चा करते हैं। परमात्मा के तीन रूप हैं। पहला सुषुप्ति अवस्था।
में वह ईश्वर कहलाता है। और यह जो सुसुप्ति अवस्था है ईश्वर की, यह कहलाती है प्रलय। अर्थात सुसुप्ति अवस्था में वही चैतन्य, वही ब्रह्म ईश्वर कहलाता है। जब वह स्वप्न अवस्था में होता है तब वो कहलाता है हिरण्यगर्भ, और इसी से सूक्ष्म शरीर इत्यादि की उत्पत्ति होती है। फिर जो तीसरा जो रूप है जागृत अवस्था, उसमें वह कहलाता है विराट या वैश्वानर, और इसमें वह स्थूल शरीरों की सृष्टि करता है। तो प्रलय अर्थात सुसुप्ति अवस्था में तो जगत लीन होता है, स्वप्न अवस्था में हिरण्यगर्भ बन के वही ईश्वर जो है वो सूक्ष्म शरीर का निर्माण करता है, और जागृत अवस्था में वही विराट और वैश्वानर बनकर के स्थूल शरीरों की उत्पत्ति करता है। अब जो जीवात्मा है वह सुषुप्ति की अवस्था में प्राज्ञ कहलाता है, स्वप्नावस्था में वही तेजस कहलाता है, और वही जीवात्मा जागृत अवस्था में विश्व कहलाता है। इस प्रकार जो ईश्वर है वह क्रमशः सुसुप्ति अवस्था में ईश्वर, स्वप्नावस्था में हिरण्यगर्भ और जागृत अवस्था में वैश्वानर अथवा विराट कहा जाता है। जीवात्मा जो है वह निद्रा की अवस्था में, सुषुप्ति की अवस्था में प्राज्ञ कहलाता है, स्वप्नावस्था में तेजस कहलाता है और जागृत अवस्था में विश्व कहलाता है। अब हम इन्हीं अवस्थाओं में, जिन जिन अवस्थाओं में ईश्वर और प्राज्ञ का भिन्न भिन्न रूप हमारे सामने अभिव्यक्त हुआ, तो ऐसा क्यों है, उन आत्मा की अवस्थाओं पर अब हम चर्चा करने जा रहे हैं। मांडुक्य उपनिषद के अनुसार आत्मा की चार अवस्थाएं हैं। सर्वम ही एतद ब्रह्म, यह संपूर्ण विश्व ब्रह्म है, अयम आत्मा ब्रह्म, और यह जो आत्मा है यह ब्रह्म है। पहला स्टेटमेंट क्या है कि यह संपूर्ण विश्व जो है, संपूर्ण जगत जो है, संपूर्ण चराचर जो प्रपंच है, यह सब ब्रह्म है। और यह जो ब्रह्म है यह क्या है? आत्मा। तो ब्रह्म is equal to आत्मा और ब्रह्म is equal to संपूर्ण विश्व, ठीक है। और यह जो आत्मा है सोयम आत्मा चतुष्पात, यह जो आत्मा है चार पैरों वाली है, इसके चार पैर हैं। तो जो चार पैर हैं वो ही चार अवस्थाएं हैं आत्मा की। कौन कौन सी चार अवस्थाएं हैं? पहली है जागृत अवस्था, दूसरी है स्वप्न अवस्था, तीसरी है सुषुप्ति की अवस्था और चौथी है तुरीय की अवस्था। तो जो जागृत अवस्था है हम उस पर पहले चर्चा करते हैं। जागृत स्थानो बहिष्प्रज्ञ सप्तांग एकोन विंशति मुख स्थूल भुक वैश्वानर प्रथम पाद है। जागृत अवस्था आत्मा का प्रथम चरण है। इस अवस्था में आत्मा की जो प्रज्ञा है वो बाहर की ओर होती है और यह प्रज्ञा विषयों को प्रकाशित करती है। बहिष्प्रज्ञ होने के कारण जीवात्मा बाह्य विषयों का अनुभव करता है। इस अवस्था में जीवात्मा के सात अंग और उन्नीस मुख होते हैं। इस अवस्था में यह स्थूल विषयों का भोक्ता होता है। इस अवस्था में आत्मा का स्वरूप वैश्वानर कहलाता है। यानी जैसे अभी मैं स्टूडियो में बात कर रहा हूँ, आपसे संवाद कर रहा हूँ, तो यह आत्मा की जो है यह जागृत अवस्था है। तो जागृत अवस्था में मैं क्या कर रहा हूँ? बाह्य विषयों का को जान रहा हूँ, बहिष्प्रज्ञ अर्थात बाह्य वस्तुओं को जान रहा हूँ, बाह्य वस्तुओं का भोग कर रहा हूँ। और मेरी जो यह अवस्था है, आत्मा की जो यह अवस्था जागृत अवस्था है, इसको हम कहते हैं वैश्वानर अथवा विश्व।
क्यों? विश्वान नरान नयतीति वैश्वानर है, अर्थात समस्त विश्व के व्यक्तियों को जो अवस्था चलाती है उसको कहते हैं वैश्वानर। तो यहाँ पर बहिष्प्रज्ञ होता है। अब इसमें कहा गया है, इसमें जो है वो सात अंग और उन्नीस मुख होते हैं। सात अंग कौन से हैं? माया, अविद्या, कला, नियति, राग, काल और जीव। ये इसके सात अंग हैं। और उन्नीस मुख क्या हैं? पाँच ज्ञानेंद्रियाँ। इन पाँच ज्ञानेंद्रियों के माध्यम से हम क्या करते हैं? देखते हैं, सुनते हैं, सूंघते हैं, स्वाद लेते हैं और स्पर्श करते हैं। इसी प्रकार पाँच कर्मेंद्रियाँ, चलना, बोलना, पकड़ना, उत्सर्जन और संतानोत्पत्ति, और पाँच तन्मात्राएँ जिन्हें बेहद सूक्ष्म पार्टिकल्स कहा जाता है, सूक्ष्म रूप, रस, गंध और स्पर्श, और बुद्धि, अहंकार, मन और प्रकृति। प्रकृति में ये पाँच महाभूत आते हैं, पृथ्वी, जल, अग्नि और वायु। ये उन्नीस मुख होते हैं। सप्तांग एकोन विंशति मुख है, सात अंग और उन्नीस मुखों वाला यह जीवात्मा जो बाहर की ओर आता है, तो इसको कहते हैं बहिष्प्रज्ञ। तो आत्मा की एक अवस्था हो गई जागृत अवस्था। दूसरी अवस्था पर अब हम चिंतन करते हैं, वो है स्वप्नावस्था। स्वप्नावस्था क्या है? स्वप्न स्थानो अंतः प्रज्ञ सप्तांग एकोन विंशति मुख प्रविविक्त भुक तेजसो द्वितीय पाद है। कि जब यही आत्मा जो है वह अंदर की ओर आता है, अर्थात जब स्वप्न की अवस्था होती है, तो इस स्वप्नकालीन अवस्था में आत्मा की प्रज्ञा अंतः होती है। अंतः प्रज्ञा होने के कारण जीवात्मा सूक्ष्म विषयों का अनुभव करता है और इस अवस्था में आत्मा की सात अंग और उन्नीस मुख होते हैं, जागृत अवस्था के समान ही। इस अवस्था में यह सूक्ष्म विषयों का भोक्ता होता है और इस अवस्था में आत्मा का स्वरूप तेजस होता है। इस अवस्था में आत्मा की प्रज्ञा सुप्त रहती है, किंतु वह अंतः प्रज्ञा जागृत रहती है, जिसका संबंध सूक्ष्म शरीर की गतिविधियों से होता है। देखिए, स्वप्न स्थानों अंतः प्रज्ञा, कि जब आप स्वप्न देखते हो तब वह जो आपकी चेतना है वो अंदर की ओर चली जाती है और आप निरंतर रूप से स्वप्न देखते रहते हैं। वहां पर आप अनेक प्रकार के सूक्ष्म विषयों का अनुभव करते हैं, क्योंकि वो स्थूल विषय नहीं है। स्थूल विषय तो हमको जागृत अवस्था में होते हैं, वहां पर जो विषय होते हैं वो सूक्ष्म विषय होते हैं। जैसे आप स्वप्न में गए और वहां पर आप प्राइम मिनिस्टर बन गए, तो यह जो विषय है, यह जो है पीएम बनना, सीएम बनना, आईएएस बनना, आपने स्वप्न में बन गए आप, तो यह सूक्ष्म विषय है। और यह सब क्यों हो रहा है? अंतःकरण के माध्यम से। अंतःकरण क्या है? मन, बुद्धि, चित्त और अहंकार। ये जब, क्योंकि वहां आपकी जो ज्ञानेंद्रियां कर्मेंद्रियां तो होती नहीं है, वहां पर बस जो आपका ये जो अंदर का जो सूक्ष्म शरीर है, अंतःकरण है, मन, इसमें मन का बड़ा योगदान है। वो मन ही संपूर्ण सृष्टि करता है अंदर, उसी में वह अनेक प्रकार के आनंद को भोगता है, सूक्ष्म विषयों का उपभोग करता है, इसलिए इसको कहते हैं अंतःप्रज्ञ, अर्थात अंदर की विषयों को जानने वाला। तो जागृत अवस्था में तो चेतना हो गई बहिष्प्रज्ञ, और स्वप्नावस्था में वही आत्मा कहलाई अंतःप्रज्ञ, क्योंकि अंदर के विषयों का अनुभव करती है। चीजें वही होती है जो बाह्य जगत में होती है, और स्वप्नावस्था में वही चीजें अंदर की ओर घटित होती है। बाहर आप स्थूल विषयों का उपभोग करते हो और स्वप्न जगत में आप सूक्ष्म विषयों का उपभोग करते हो। अब आती है सुषुप्ति की अवस्था, जिसको हम कहते हैं निद्रा की अवस्था भी कहते हैं। यत्र सुप्तो न कंचन कामम कामयते न कंचन स्वप्नम पश्यति तत्सुसुप्तम। अर्थात यह सुषुप्ति अवस्था आत्मा का तृतीय चरण है, जिस अवस्था में सोया हुआ जीवात्मा न विषयों की भोग की इच्छा करता है, न कंचन कामम कामयते, किसी प्रकार की भोग की इच्छा नहीं करता, न कंचन स्वप्नम पश्यति, न कोई स्वप्न देखता है, तो उसे सुषुप्ति की अवस्था कहते हैं। सुषुप्त स्थान एकीभूत है, प्रज्ञान घन एवं आनंदमयो आनंद भुक चेतोमुख है, प्राज्ञ तृतीय पाद है। यह सुषुप्ति अवस्था जिसका स्थान है जो एकीभूत प्रकृष्ट ज्ञान स्वरूप होता हुआ आनंदमय है। इस अवस्था में आत्मा आनंद का भोक्ता और चेतना तथा स्वरूप मुख वाला है। इस अवस्था में आत्मा का स्वरूप प्राज्ञ कहलाता है। कहने का आशय है कि जागृत अवस्था में तो आप बहिष्प्रज्ञ होते हो, वहां पर बाह्य विषयों का उपभोग करते हो। स्वप्नावस्था जो होती है उसमें आप सूक्ष्म विषयों का उपभोग करते हो और आपकी चेतना अंदर की ओर चली जाती है। एक अवस्था होती है सुषुप्ति की अवस्था, जिसको हम कहते हैं निद्रा की अवस्था। तो इस अवस्था में न तो जो चेतना है वो बाहर की ओर जाती है, चेतना अंदर की ओर ही रहती है। और इसमें आप जब आप निद्रा करते हो तब आप किसी प्रकार का स्वप्न नहीं देखते हो, वहां पर आप किसी प्रकार की कामना नहीं करते हो। जब आप सो करके उठते हो तब आपसे कोई पूछता है कि आज आपने निद्रा में क्या देखा, तो आपका क्या अनुभव होता है? मैं सुखपूर्वक सोया। वहां पर आपको अज्ञान है, वहां पर आपको एकदम तमस अंधकार है, आपने वहां पर किसी प्रकार का कोई ज्ञान नहीं किया, बस आपको आनंद हुआ। जब आप बहुत अच्छी नींद लेकर के उठते हो तब आपको एक आनंद की जो एक फीलिंग है, एक महसूस आपको होता होगा, वही सुषुप्ति की अवस्था है। क्यों? क्योंकि वहां पर आपको किसी प्रकार की इच्छा नहीं होती है, वहां पर आप किसी प्रकार का स्वप्न नहीं देखते हैं। यहाँ पर जो आत्मा का जो रूप है वो कहलाता है प्राज्ञ, और यह आनंद का उपभोग करता है। जागृत अवस्था में बाह्य विषयों का उपभोग करता है, स्वप्नावस्था में अंदर वस्तुओं का उपभोग करता है, अंतः प्रज्ञ होता है, और सुषुप्ति की अवस्था में वह प्राज्ञ होता है, न तो बाह्य वस्तुओं का उपभोग करता है, अंदर ही रहता है और आनंद का भोग करता है। अब एक जो अवस्था है वो तुरीय अवस्था है, और यह जो तुरीय अवस्था है यही मनुष्य का लक्ष्य है। न अंतः प्रज्ञम न बहिष्कृ प्रज्ञम न चोभयत प्रज्ञम न प्रज्ञानघनम न प्रज्ञम न अप्रज्ञम।
कि यह जो आत्मा है, यह जो कॉन्शियसनेस है, यह न तो आंतरिक की ओर है, न बाहर की ओर है, न ही इन दोनों से संबंधित है, न ही उसमें भेद किया जा सकता है और न ही वह अभेद्य है, न वह जानने वाला है। अर्थात बुद्धि ब्रह्म नहीं है, न ही जाना जा सकने वाला है। बुद्धि से ब्रह्म नहीं जाना जा सकता, न उसे देखा जा सकता है। अदृष्टम अव्यवहार्यम अग्राह्यम, जिसे ग्रहण नहीं किया जा सकता, अलक्षणम, जिसका लक्षण नहीं किया जा सकता, अचिंत्यम, जिसका चिंतन नहीं किया जा सकता, अव्यपदेश्यम, जिसका उपदेश नहीं किया जा सकता, तो वह कैसा है? एकात्म प्रत्ययसारम, एकमात्र आत्म तत्व के रूप में है वह। अपने आप केवल उसको अनुभव किया जा सकता है। प्रपंचोपशमम, कि जहां पर पांचों जो महाभूत है वो शांति को प्राप्त हो जाते हैं। पृथ्वी, जल, तेज, वायु, आकाश इत्यादि की जो सृष्टि होती है वो शांत हो जाती है। शांतम, वह शांत होता है। शिवम, शिवम का अर्थ होता है आनंद। अद्वैतम, जहां जीव और ब्रह्म का ऐक्य हो जाता है। मन्यन्ते स आत्मा स विज्ञेय है, वही आत्मा है, वही जानने योग्य है। तो इस प्रकार से पाठकों आपने समझा कि जो आत्मा है, जब हम जागृत अवस्था में रहते हैं तब हमारी चेतना बाहर की ओर आती है और हम स्थूल विषयों का भोग करते हैं। यहाँ पर वह कहलाता वैश्वानर या विश्व। जब यही आत्मा स्वप्नावस्था में जाती है तब सूक्ष्म विषयों का भोग करती है और यहाँ पर यह कहलाती तेजस। तेजस मतलब तेज, तेज मतलब लाइट, प्रकाश। तो वो अंदर जाकर के जो बाहर के विषय हैं उनको अंदर प्रकाशित करती है लाइट के माध्यम से, और वहां पर आप प्राइम मिनिस्टर बन जाते हो, चीफ मिनिस्टर बन जाते हो। तीसरी जो अवस्था है वो सुषुप्ति की अवस्था है। सुषुप्ति की अवस्था में जो आपकी जो जीवात्मा है वो जीवात्मा निद्रा लेती है, तो वहां पर वह केवल आनंद का भोग करती है, ना तो स्थूल विषयों का भोग करती है ना सूक्ष्म विषयों का भोग करती है। और यहाँ पर जीवात्मा कहलाती है प्राज्ञ। और जो एक अवस्था है वो है तुरीय। तुरीय का अर्थ होता है, तुरीय जो है चतुर शब्द और छह प्रत्यय से बना है, चतुर मतलब चौथी, तो जो तुरीय का अर्थ है चौथी अवस्था, वह जो चौथी अवस्था है वही आत्मा का लक्ष्य है। क्योंकि यहाँ पर क्या है, यहाँ पर न अंतः प्रज्ञम न बहिष्प्रज्ञम, कि न तो वो अंदर के विषयों का भोग करता है न वो बाह्य विषयों का भोग करता है। और वह कैसा है, अदृश्यम अव्यवहार्यम अग्राह्यम शांतम शिवम अद्वैतम एकात्म प्रत्ययसारम स आत्मा स विज्ञेय है। वही आत्मा है जो समस्त प्रपंचों से शून्य है, समस्त चीजों से ज्ञातृत्व कर्तृत्व भोक्तृत्व से रहित है, जहां समस्त पंचमहाभूत जाकर लीन हो जाते हैं, वही आत्मा है, वही मूल रूप में आत्मा की अवस्था है, उसी को आत्मा कहते हैं, वही जानने योग्य है। आशा करता हूँ कि चेतना की ये समस्त अवस्थाएं, वेदांत शब्द का अर्थ और अद्वैत शब्द का अर्थ, उपनिषद शब्द का अर्थ इत्यादि शिक्षार्थी भली प्रकार से, सम्यक प्रकार से जान गए होंगे। इसी आशा के साथ हार्दिक धन्यवाद।